हेलो दोस्तों, मैं हूं Rakesh Kapoor एडवोकेट और आप देख रहे हैं judicialcompetitiontimes की लाइव सेशंस। pocso ये एक ऐसा एक्ट है जिसका आजकल कोर्ट रूम में बहुत ज़्यादा यूज़ होने लगा है, क्योंकि इसके रिलेशन में जो केसेस हैं वो कोर्ट में काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। बच्चों को लेकर, वुमेन को लेकर, सेक्सुअल ऑफेंसेस के रिलेशन में काफ़ी ज़्यादा केसेस कोर्ट रूम में आने स्टार्ट हो चुके हैं। हाई कोर्ट को और वेरियस पब्लिक सर्विस कमीशंस को भी इसकी इंपॉर्टेंस को देखते हुए उन्होंने इसको जुडिशियल एग्जामिनेशन के करिकुलम में धीरे धीरे ऐड करना स्टार्ट कर दिया है। काफ़ी सारे जुडिशियल एग्जामिनेशंस ऐसे हैं जहां पर पहले pocso एक्ट नहीं आता था, अब वो लोग धीरे धीरे इस एक्ट को पूछने लगे हैं। जैसे कि रिसेंटली अभी यूपी जुडिशियल सर्विसेज का जो नोटिफिकेशन अभी दिसंबर में आया है 2022 का, इसके जो जीएस का पेपर था वो बेसिकली सिर्फ जनरल नॉलेज या जनरल साइंस के रिलेशन में पूछे जाते थे। उसमें लॉ का कोई पार्ट एंड पार्सल नहीं था। लॉ का अलग से पेपर होता है उसमें, लेकिन लॉ का पार्सल इसमें नहीं होता था, जीएस में नहीं होता था। लेकिन इस बार से इन्होंने काफ़ी सारे कुछ माइनर एक्ट्स हैं जो कि जीएस में इंक्लूड कर लिए हैं। अब इसका क्या प्रभाव होगा अगर ये एक्ट्स इसमें डाल लिए गए हैं? देखिए, इससे आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे, क्योंकि जीएस होती है बहुत ज़्यादा वाइड और उसके रिलेशन में आप कभी भी इंश्योर नहीं हो सकते कि ये पर्टिकुलर क्वेश्चंस इसमें पूछे ही जाएंगे या जो मैंने पढ़ा है वो ही आएगा। मान लीजिए हिस्ट्री मैंने पढ़ ली है, हिस्ट्री में से क्या क्वेश्चन वो कब पूछेंगे कंफर्म नहीं है, लेकिन आपकी नॉलेज का दायरा बहुत ज़्यादा बड़ा होना चाहिए, तब चांसेस हैं कि आप अच्छा सिक्योर कर लोगे। तो ये जो इन्होंने जीएस इसमें ऐड किया है, इसका क्या इम्प्लीकेशन होगा? इसका इम्प्लीकेशन ये होगा कि आप एक एक्ट को आपने कवर कर लिया तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आप अटेम्प्ट करोगे उसके करेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि आपका जो स्टडी करने का दायरा है वो एक टारगेटेड हो गया और एक्ट को आपने पढ़ लिया तो उस एक्ट में ही क्वेश्चंस पूछेंगे। ऐसा नहीं है कि कुछ क्वेश्चंस का पता ही नहीं है कि कौन से रिलेशन में क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। मतलब जीएस में तो दायरा बहुत बड़ा हो गया ना, कुछ भी पूछ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपका दायरा आपको पता है कि इतने सेक्शंस हैं, इन सेक्शंस के बीच में ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो वो आपने पढ़ लिया तो आपका परफॉर्मेंस अच्छा हो जाएगा, सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे, जिनकी स्पेशली उन लोगों के सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे जिनका जीएस वीक है। तो चलो ठीक है, आज हम लोग स्टडी करेंगे pocso एक्ट को। इसके सारे जितने भी सेक्शंस हैं वो मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा एक एक करके। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं ये बात आपको कन्वे करना चाहता हूं कि जो लोग जुडिशियल एग्जामिनेशंस की कोचिंग क्लासरूम्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो मेरी website judicialcompetitiontimes.in पर विजिट करके वेरियस कोर्सेज को ऑनलाइन कोचिंग क्लासरूम्स के रूप में, ऑनलाइन मॉक टेस्ट के फॉर्म में, क्रैश कोर्सेज के फॉर्म में, वीडियो प्लान के फॉर्म में, जो भी आपका रिक्वायरमेंट है अकॉर्डिंग टू your need आप उसको चूज़ कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलो ठीक है, आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारे pocso एक्ट में क्या लिखा है।
तो चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर के साथ। सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूँ चैप्टर नंबर वन के साथ, और चैप्टर नंबर वन है प्रिलिमिनरी। प्रिलिमिनरी में हम काफ़ी सारी बेसिक बेसिक चीज़ों को देखेंगे। सबसे पहले हम सेक्शन नंबर वन को देख लेते हैं। देखिए, जहाँ तक सेक्शन नंबर वन का सवाल है, और चाहे कोई भी एक्ट हो, आप कोई भी एक्ट स्टडी कर रहे हो, जो सेक्शन नंबर वन होता है ना, वो हमेशा टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट के रिलेशन में होता है। कोई भी एक्ट ले लो आप, हमेशा, ठीक है। तो जहाँ तक हमारे इस pocso एक्ट का सवाल है, इसका शॉर्ट टाइटल या एक्सटेंट या कमेंसमेंट क्या कहता है, जरा देख लेते हैं। टाइटल का मतलब होता है कि इस एक्ट का नाम क्या है। इस एक्ट का नाम है protection of children from sexual offences act 2012। अब यहाँ पर क्या गड़बड़ वो कर सकते हैं क्वेश्चंस को पूछने में, एग्जामिनेशन में, कि हो सकता है कि यहाँ पर जो ईयर दिखा रहे हैं ना यहाँ पर, यहाँ पर 2012, हो सकता है ये 2012 ना दिखाकर 2013 या 14 कर दें। तो मेक श्योर आपको ये पता होना चाहिए एक्ट कौन से ईयर का है, पहली बात तो ये। दूसरा, it extend to whole of India except state of Jammu and Kashmir. अब देखिए, हमारे पास ये जो एक्ट है, इस एक्ट में ऑलरेडी एक अमेंडमेंट हो चुका है। अमेंडमेंट बेसिकली जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 370 है, उसमें अमेंडमेंट हुआ है। और अब जम्मू एंड कश्मीर जो कि एक इंडिपेंडेंट स्टेट माना जाता था और उसके लिए एक्ट्स भी हमारे जो लेजिस्लेटिव सिस्टम था उसमें अलग से अप्लाई होते थे, ज़्यादातर एक्ट्स वहाँ पर अप्लाई नहीं होते थे और वहाँ के अपने डिफरेंट एक्ट्स थे। लेकिन अब इस चेंजेस के बाद, जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो चेंजेस हुए हैं आर्टिकल 370 में, उसके बाद हमारे सारे एक्ट्स वो जम्मू एंड कश्मीर पर भी अप्लाई होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो पर्टिकुलरली हमारे इंडियन जो टेरिटरी है except the state of Jammu and Kashmir उसमें ही अप्लाई होती है, बल्कि क्योंकि जम्मू कश्मीर भी इंडिया का ही पार्ट एंड पार्सल है, तो ये होल ऑफ इंडिया में अप्लाई होगा, including the Jammu and Kashmir. तो यहाँ पर ये जो वर्ड लिखा है एक्सेप्ट, इसको आप इग्नोर कर दीजिए, अब ये ऐसा एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। दूसरा सवाल यहाँ पर हमारे पास जो है वो ये कि ये कमेंस कब हुआ। ये कमेंस के लिए डेट इन्होंने लेजिस्लेचर ने इस एक्ट में तो नहीं लिखी, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जब भी इसको लागू करना चाहता है, इसे कमेंस करना चाहता है, तो वो पर्टिकुलरली डेट डिक्लेयर कर दे खुद से ही, एक नोटिफिकेशन के थ्रू, एक गजट में नोटिफिकेशन निकाल लें और डेट बता दें कि वो कौन सी डेट से इसको एनफोर्स करना चाहते हैं, उस पर्टिकुलर डेट से ये एनफोर्स हो जाएगा। तो एनफोर्सिबिलिटी के लिए, कमेंसमेंट के लिए हमें उस नोटिफिकेशन की डेट देखनी पड़ेगी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने गजट में नोटिफाई किया होगा। लेकिन बेर एक्ट में तो उन्होंने कमेंसमेंट की डेट नहीं दी है, उन्होंने सिर्फ इतनी बात कही है कि central government certain date declare करके नोटिफिकेशन में बता सकती है कि हम इस डेट से इसको अप्लाई कर रहे हैं। हम कोई भी एक्ट पढ़ें, उसमें हमें डेफिनेशंस के बारे में अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि डेफिनेशन से ही हमें पता चलेगा कि ये जो भी हम वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं इसका एक्ट में क्या मीनिंग है, और उस डेफिनेशन के रिलेशन में ही हम वेरियस कॉन्टेक्स्ट को समझेंगे। अब यहाँ पर हमें जो भी डेफिनेशंस दी हुई हैं इन सभी को हम ध्यान से देख लेते हैं, और इनका कोई किसी पर्टिकुलर सेक्शन के साथ कोई रिलेशनशिप है तो वो भी हम आने वाले जो वीडियोस या आने वाले मेरे लेक्चर्स हैं इसी pocso के उनमें देख लेंगे। अगर आप मुझे कंपाइलेशन कहेंगे, करेंगे, बोलेंगे तो मैं एक ही वीडियो में सारे वीडियोस को कंपाइल कर दूंगा, लेकिन प्रॉब्लम उसमें ये हो सकती है आप लोगों के लिए कि वो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तीन घंटे का, चार घंटे का, ऐसा बड़ा हो सकता है। तो हो सकता है कि आप लंबा वीडियो एक स्ट्रेच में ना देखना चाहें, आप पार्ट्स में देखना चाहें। तो आपका जो भी रिक्वायरमेंट है आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, उसके अकॉर्डेंस में ही मैं अपने इस वीडियो को पार्ट्स में रखना है या एक ही कंपाइलेशन में रखना है, अकॉर्डिंगली मैं आपको बनाकर दे दूंगा। ठीक है, मेरा टीम उसको बना लेगी और आपको अपलोड करके दे देगी। डेफिनेशंस में एक बात जो खास ध्यान में रखनी है कि प्रिलिमिनरी में कई बार वो पूछते हैं कि सेक्शन टू ए में क्या लिखा है, टू सी में, टू डी में क्या लिखा है। ठीक है, आपने वर्ड को पढ़ लिया और समझ भी लिया उसका मीनिंग, लेकिन सेक्शन के कौन से पार्ट्स में उस पर्टिकुलर वर्ड को डिफाइन किया हुआ है ये भी आपको मेमोराइज करके रखना चाहिए। अगर आप सोचते हो कि मैं एक बार में सेक्शन को पढ़ूंगा, डेफिनेशन को पढ़ूंगा, मुझे याद हो जाएगा और मैं एग्जामिनेशन में लिख आऊँगा, ऐसे नहीं होता। आपको एक बार, दो बार, तीन बार हो सकता है उसको पढ़ना पड़ेगा। और आप उन तरह की चीज़ों से थोड़ा सा बचने की कोशिश कीजिए। आधे घंटे में सीआरपीसी ख़त्म, पंद्रह मिनट में पूरा एविडेंस सेट ख़त्म, ये सब चीज़ें आपको हो सकता है रिवाइज करने में मदद करें, लेकिन जहाँ तक मेरी समझ कह रही है ये हो सकता है कहीं ना कहीं आपको मिसगाइड कर सकती है। तो जब कभी भी लर्निंग प्रोसेस में आप आएँ उस समय पर ये मत देखें कि मुझे इस चीज़ को लर्न करने में कितना समय लग रहा है। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा कि टाइम एंडलेस नहीं होना चाहिए, लेकिन जितना रिक्विजिट टाइम उस चीज़ को लर्निंग में चाहिए कम से कम उतना तो आपको डिवोट करना ही चाहिए। अदरवाइज उसके बाद प्रॉब्लम ये होगा कि शॉर्टकट्स के चक्कर में अगर वो शॉर्टकट वाले क्वेश्चन आ गए एग्जामिनेशन में तब तो ठीक है, अगर वो शॉर्टकट वाले क्वेश्चन नहीं आए फिर आप क्या करोगे? और इंटरव्यू में क्योंकि बहुत दायरा बहुत बड़ा होता है, कुछ भी पूछ सकते हैं, वहां पर अगर आप शॉर्टकट्स की तरफ जाओगे तो भी आपके लिए प्रॉब्लम वाली बात है। तो डिटेल स्टडी करो, आराम से बैठकर सुकून से स्टडी करो, जल्दबाजी में मत रहो, ठीक है। आगे आगे स्किप कर करके कर करके मत देखो, ऐसे नॉलेज कभी गेन नहीं कर पाओगे। एक बार तुम्हारा बेस बन गया ना तो पूरी जिंदगी तुम्हारे काम आएगा, ये ध्यान से समझ लो मेरी बात को। चलो ठीक है, अब डेफिनेशंस को देख लेते हैं।
डेफिनेशंस में अगर आप देखोगे तो हमारे पास डेफिनेशन मेंशन की गई है सेक्शन नंबर टू में, और सबसे पहला जो हमारे पास वर्ड है वो है aggravated penetrative sexual assault, two A में मेंशन किया है। अगर मैं इसकी डेफिनेशन देखूंगा तो उन, उनका कहना है कि इसका मीनिंग हमने असाइन कर दिया है उस कॉन्टेक्स्ट में जो कि सेक्शन नंबर फाइव में मेंशन किया है। इसका मतलब ये निकला कि अगर मुझे सेक्शन टू ए में एग्रावेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट को समझना है तो मुझे सेक्शन नंबर फाइव पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो मैं अभी सेक्शन नंबर फाइव पर स्विच नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ रेफरेंसेस ले रहा हूँ यहाँ पर। जब सेक्शन नंबर फाइव पर आएंगे तो इसके मीनिंग को समझ लेंगे डिटेल में। ठीक है, इसी तरह से हमारे पास है next B two B aggravated sexual assault. इसका मीनिंग भी उन्होंने सेक्शन नंबर नाइन में डिफाइन किया है, उसी के कॉन्टेक्स्ट में स्टडी करेंगे। उसके बाद हमारे पास वर्ड है armed forces and security forces. यहां पर उनका कहना है कि इसका मतलब है कि यूनियन की जो भी आर्म्ड फोर्सेस हैं, जैसे कि नेवी, आर्मी, एयरफोर्स या आपकी बीएसएफ या पुलिस फोर्सेस जो कि शेड्यूल में मेंशन की गई हैं, ये सब क्या कहलाएंगी? आर्म्ड फोर्सेस या सिक्योरिटी फोर्सेस। इसके लिए डेफिनेशन टू सी में दिया हुआ है। अब ये जो यहाँ पर मेंशन किया है ना नेक्स्ट वाला, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट भी कर देता हूँ। टू डी इंपॉर्टेंट है। टू डी में बेसिकली उन्होंने बात की है चाइल्ड के बारे में। अब चाइल्ड कौन होता है? चाइल्ड के रिलेशन में वो कह रहे हैं कि कोई भी person, any person below the age of 18 years, कोई भी ऐसा पर्सन जिसकी उम्र 18 साल से कम है, कोई भी ऐसा पर्सन जिसकी एज 18 ईयर्स से कम है, उसको हम चाइल्ड मानेंगे। सर हम यहाँ पर फीमेल चाइल्ड के बारे में बात करेंगे या मेल चाइल्ड के बारे में बात करेंगे? देखिए यहाँ पर मेल या फीमेल चाइल्ड के बारे में बात नहीं, उसके बारे में बात नहीं कर रहे हम, बेसिकली किसी भी पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, मतलब पर्टिकुलरली जेंडर वाइज नहीं है ये वाला हमारा जो क्लॉज है, क्योंकि वर्ड इस्तेमाल हुआ है एनी पर्सन। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास टू ई। टू ई में बात की गई है डोमेस्टिक रिलेशनशिप के बारे में। डोमेस्टिक रिलेशनशिप, जो पारिवारिक संबंध होते हैं घर के, उनके बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन इसके कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास डेफिनेशन क्या है? ये तो मेरी जनरल एक्सप्लेनेशन हो गई, एक लेमैन की एक्सप्लेनेशन हो गई, लेकिन आपके बेर एक्ट में क्या लिखा है? बेर एक्ट में वो कह रहे हैं it shall have the same meaning as assigned to it in clause number two F. Two F कौन से एक्ट का? Two F protection of women from domestic violence act 2005, यानी डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट जो है उसका सेक्शन नंबर टू एफ में जो मीनिंग मेंशन किया है ना, वही मीनिंग हम हमारे pocso एक्ट में भी डोमेस्टिक रिलेशनशिप के रिलेशन में स्टडी करेंगे। यानी कि ये दोनों लॉ आपस में लिंकिंग लॉ हैं, आपस में जुड़े हुए हैं।
क्योंकि एक पर्टिकुलर लॉ में जो वर्ड डिफाइन किया है उसका रेफरेंस हम दूसरे लॉ से ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया डोमेस्टिक रिलेशनशिप। नेक्स्ट आते हैं हम क्लॉज नंबर एफ पर, पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। इसका क्या मतलब है? इसका वही मीनिंग है जो कि सेक्शन नंबर थ्री में बताया गया है। अब इसके लिए मुझे सेक्शन थ्री देखना पड़ेगा, जब वो आएगा उसको डिस्कस कर लेंगे। प्रेस्क्राइब्ड का मतलब है जो भी रूल्स में इस एक्ट में प्रेस्क्राइब किया है ना, वो ही प्रेस्क्राइब्ड है। और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का क्या मतलब है? रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का मतलब है कि कोई भी ऐसा रिलीजियस इंस्टीट्यूशन एक्ट 1988, उसमें रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का जो भी रेफरेंस दिया गया है वही रेफरेंस हम यहां पर हमारे इस pocso एक्ट में रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के मीनिंग को रेफर करके उसी के कॉन्टेक्स्ट में अंडरस्टैंड करेंगे। यानी कि यहां पर हमारा रिलीजियस इंस्टीट्यूशन एक्ट ये भी एक लिंकिंग लॉ हो गया pocso एक्ट के लिए। ये याद रखते रहो सारे के सारे साथ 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 में, ठीक है, क्योंकि वहां से उसका मतलब हमें समझना है। अगला वर्ड है हमारे पास जो हमको ध्यान में रखना है वो है टू आई में मेंशन किया है सेक्सुअल असॉल्ट। सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है ये डिफाइन किया है सेक्शन नंबर सेवन में। अब बेसिकली सेक्सुअल तो आपको पता ही है क्या होता है, उसके बारे में मुझे नहीं लगता आपको बताने की जरूरत है। असॉल्ट हमारे पास आईपीसी में मेंशन किया हुआ है। असॉल्ट लोग अक्सर ये सोचते हैं कि असॉल्ट का मतलब होता है किसी को कोई चोट पहुंचाना, किसी को इंजरी कॉज कर देना, किसी को मारना, किसी की पिटाई करना, ये असॉल्ट होता है। लेकिन ये तो एक लेमैन ऐसा सोचते हैं, आईपीसी ऐसा नहीं कहता। असॉल्ट का मतलब होता है कि जब हम सामने वाले पर्सन को ये एप्रीहेंशन उसके माइंड में क्रिएट कर रहे हों कि हम कोई फोर्स यूज करने वाले हैं उस पर्सन के खिलाफ, कोई क्रिमिनल फोर्स यूज करने वाले हैं उस पर्सन के खिलाफ, तो वो होती है असॉल्ट। यानी कि असॉल्ट का जरूर का मतलब नहीं है कि हमने फोर्स इस्तेमाल कर ली हो, आप सामने वाले पर्सन को एक एप्रीहेंशन दे रहे हो कि मैं उसके खिलाफ कोई फोर्स यूज करने वाला हूं, वो सभी इस्तेमाल हुई नहीं है, एप्रीहेंशन दे रहे हैं उसके माइंड में, ठीक है। लेकिन हमारे पास यहाँ पर pocso एक्ट में उसका क्या मीनिंग दिया है वो मैं सेक्शन नंबर सेवन के रिलेशन में स्टडी करूंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास सेक्सुअल हरासमेंट। ये वर्ड काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। अच्छा एक चीज़ ना साथ साथ ना याद रखते रहो, जैसे मेरे पास यहाँ पर टू आई है, टू जे है, तो टू जे में मेरे पास सेक्सुअल हरासमेंट है, टू आई में सेक्सुअल असॉल्ट है। ये सारे वर्ड्स ना माइंड में बिठा लो, क्योंकि हो सकता है मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में या कैसे भी आपसे सेक्शंस पूछ लें कि इस सेक्शन में क्या डिफाइन किया हुआ है, ठीक है। तो सेक्सुअल हरासमेंट का मीनिंग भी इन्होंने सेक्शन नंबर इलेवन में मेंशन किया है और उसी के लाइट में ही हमको इसको देखना होगा।
नेक्स्ट है हमारे पास के, शेयर्ड हाउस होल्ड। अब ये शेयर्ड हाउस होल्ड क्या होता है? शेयर्ड हाउस होल्ड का मतलब यहां पर उनका कहना है it means a household where the person charged with the offence lives, यानी कि जिस पर्सन के खिलाफ हमने कोई आरोप लगाया है ना, वो व्यक्ति उस पर्सन के साथ, उस चाइल्ड के साथ जिस घर में रह रहा हो या रह रहा था, वो घर शेयर्ड हाउस होल्ड कहलाएगा। जो आरोपी है, जो एक्यूज है, वो जिस घर में एक्यूज पर्सन के साथ रह रहा था ऑफेंस होने के समय पर, ठीक है, या उसके साथ रह रहा है इस समय पर, वो घर एक शेयर्ड हाउस होल्ड हाउस माना जाएगा। ठीक है, ये बात मेंशन की है के में। चलिए हम नेक्स्ट आते हैं एल में, स्पेशल कोर्ट। स्पेशल कोर्ट वो कोर्ट है जिसको डिफाइन किया है या डेजिग्नेट किया है सेक्शन नंबर 28 में, यानी कि जब कभी मैं स्पेशल कोर्ट की बात करूंगा तो मुझे सेक्शन 28 को देखना पड़ेगा। ठीक है जी। नेक्स्ट है हमारे पास M clause, special public prosecutor. Special public prosecutor, special public prosecutor का वही मीनिंग है जिसका अपॉइंटमेंट सेक्शन नंबर 32 में एज अ पब्लिक प्रोसिक्यूटर हुआ हो। वो पर्सन, वो ऑफिसर जिसका अपॉइंटमेंट सेक्शन 32 के हिसाब से एज अ पब्लिक प्रोसिक्यूटर हुआ हो, उसी को हम स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर मानेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम क्लॉज नंबर 2 को। The word and expression use herein and not defined but defined in IPC, CrPC, Juvenile Justice Act, Information Technology Act shall have the meaning respectively assigned to them in the said codes or the acts. कहने का मतलब ये है कि कुछ ऐसे वर्ड्स हो सकते हैं जो पर्टिकुलरली हमारे यहाँ पर डिफाइंड नहीं है इस पर्टिकुलर एक्ट में। pocso में जो शब्द डिफाइंड नहीं है, टू डी में हमने सेक्शन नंबर 2 में हमने कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स को डिफाइन कर दिया। अब उसके बाद कुछ वर्ड्स ऐसे भी तो बचेंगे जो कि pocso में डिफाइंड नहीं है कहीं पर, उनका मतलब हम कहाँ से निकालें फिर? तो उनका रेफरेंस हमको आईपीसी से, सीआरपीसी से, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट से लेना पड़ेगा और हमें देखना पड़ेगा कि जो मीनिंग वहां पर असाइन किया गया है उन एक्ट्स में, उस वही मीनिंग हमें यहां पर उन पर्टिकुलर वर्ड्स का लेना पड़ेगा जो कि हमारे इस एक्ट में डिफाइंड नहीं है। ठीक है, तो ये कह रहा है सबसेक्शन नंबर 2। चलो जी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं चैप्टर नंबर 2 को। चैप्टर नंबर 2 किसके बारे में बात करता है? ये बेसिकली सेक्सुअल ऑफेंसेस के बारे में बात करता है जो किसी भी चाइल्ड के अगेंस्ट होते हैं।
अब यहाँ पर हमारे पास कुछ पार्ट्स हैं। पहले सबसे पहले पार्ट नंबर ए को देख लेते हैं, penetrative sexual assault and punishment thereon. अभी आप लोगों को याद होगा मैंने जब डेफिनेशन के बारे में बात की थी तो वहाँ पर हमने एक वर्ड यूज़ किया था पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। अब यहाँ पर उसका मीनिंग बताया है सेक्शन नंबर थ्री में। तो सेक्शन नंबर थ्री में हमारे पास है सेक्सुअल असॉल्ट यानी कि पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट। अब ये क्या होता है जरा देख लेते हैं। A person is said to commit a penetrative sexual assault if he penetrates his penis to any extent into vagina, mouth, urethra, anus of a child or makes the child to do so with him or any other person. देखो अब यहां पर एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली लोग कहते हैं कि भाई इस पर्सन ने मेरे साथ कोई सेक्सुअल ऑफेंस कमिट किया, सेक्सुअल सेक्सुअल ऑर्गन जो है वो इंसर्ट किया है। अब ये इंसर्शन वेजाइना में, माउथ में, यूरेथ्रा में या एनस में कहीं पर भी हो सकता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है इस डेफिनेशन के हिसाब से कि एक्यूज पर्सन खुद से उस इंसर्शन को करे। अगर उसने किसी तरह से चाइल्ड को इस तरह से मैनिपुलेट किया है कि वो चाइल्ड उस सेक्सुअल सेक्स ऑर्गन को इंसर्ट खुद से कर रहा है तो भी ये ऑफेंस बनेगा। मान लो एक एक्टिविटी तो ये हुई कि उस एक्यूज पर्सन ने खुद से इंसर्शन किया है, तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है कि ही हिमसेल्फ is penetrating. लेकिन अगर वो किसी तरह से उस बच्चे को मैनिपुलेट कर रहा है कि वो बच्चा उस मैनिपुलेशन के तहत उस पेनिट्रेशन को खुद से करे या किसी और पर्सन में करे तो भी ये ऑफेंस बनेगा। तो ये पहला है क्लॉज नंबर ए। दूसरा, he inserts to any extent. अच्छा, अब यहां पर एक और खास बात है, क्योंकि ऊपर वाले में यहां पर उन्होंने वर्ड इस्तेमाल हुआ है एनी एक्सटेंट। अगर आप यहां देख सकते हो कि वर्ड है एनी एक्सटेंट। एनी एक्सटेंट का मतलब ये नहीं है कि कंप्लीट पेनिट्रेशन होना चाहिए, इवन अ लिटिल पेनिट्रेशन भी हो वो भी सफिशिएंट है pocso एक्ट को कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए। यही बात इन्होंने सेकंड क्लॉज है बी वाले क्लॉज में भी की कि he inserts to any extent any object. अब यहां पर क्या इस्तेमाल हो रहा है? ऑब्जेक्ट। वहां पर क्या यूज हो रहा था? पेनिस। यहां पर क्या ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हो रहा है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट और any part of the body, या बॉडी का कोई भी और पार्ट यानी कि फिंगर या कुछ भी, not being a penis into vagina, urethra, anus of the child और makes the child to do so with him और एनी अदर पर्सन। तो यहां पर भी सिचुएशन सेम ही है, लेकिन यहां पर मेल सेक्स ऑर्गन का इंसर्शन नहीं हो रहा है, पेनिट्रेशन नहीं हो रहा है, रादर कोई और ऑब्जेक्ट्स का, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, वो कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है। इवन उस एक्यूज पर्सन की फिंगर्स हो सकती हैं, उसकी बॉडी का कोई भी पार्ट हो सकता है। इवन लिकिंग करना भी, लिक करना, टंग लगाना, वो भी इस सिचुएशन में आ जाएगा, लेकिन वो डी क्लॉज में स्पेशली मेंशन किया हुआ है क्योंकि बॉडी पार्ट तो वो भी है।
नेक्स्ट है हमारे पास C clause, he manipulates any part of a body of a child so as to cause penetration into vagina, urethra, anus or any part of the body of a child or make the child to do so with him or any other person. यहां पर वो क्या कर रहा है, कुछ इस तरह का मैनिपुलेशन कर रहा है कि खुद से वो एक्ट नहीं कर रहा पेनिट्रेशन का, लेकिन मैनिपुलेशन इस तरह का है कि उस चाइल्ड के बॉडी में वो जो सेक्स ऑर्गन है वो पेनिट्रेट हो जाए या कोई बॉडी का पार्ट मैनिपुलेशन से उसकी बॉडी में इंसर्ट हो जाए, चाहे वो यूरेथ्रा है, वेजाइना है, एनस है या कोई कोई और बॉडी पार्ट है, चाहे वो माउथ है, कुछ भी है। डी क्लॉज देखिए, if he applies his mouth to the penis, if he applies his mouth to the penis, vagina, anus, urethra of the child or makes the child to do so to such person or any other person. बच्चे के साथ ओरल सेक्स करना या बच्चे को सेक्स ओरल करवाना, दोनों चीजें इसमें शामिल हो रही हैं। बच्चे के बॉडी पार्ट को लिकिंग करना, माउथ अप्लाई करना, या बच्चे को मैनिपुलेट करना कि वो ऐसा करे उस एक्यूज के साथ, वो माउथ लगाए, तो भी इस केस में सेक्शन नंबर थ्री के कवर में आ जाएगा। ठीक है जी, चलिए आगे आते हैं हम सेक्शन नंबर फोर पर। अब हमने ये वर्ड तो समझ लिया कि पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट क्या होता है, लेकिन इसके लिए पनिशमेंट कितनी है जरा ये देख लेते हैं। तो पनिशमेंट मेंशन की गई है सेक्शन नंबर फोर में, और ये कहते हैं whoever commits penetrative sexual assault shall be punished with the imprisonment for a term which may not be less than seven years, यानी कि मिनिमम पनिशमेंट जो है वो सेवन ईयर्स की है, but which may extend to imprisonment for life, लेकिन ये लाइफ इंप्रिजनमेंट तक हो सकती है। मिनिमम पनिशमेंट दिया है उन्होंने सेवन ईयर्स तक का, लेकिन ये पनिशमेंट लाइफ इंप्रिजनमेंट तक हो सकता है और साथ में फाइन भी लग सकता है। ठीक है, बल्कि मैं कहूँगा फाइन भी लगेगा क्योंकि वर्ड इस्तेमाल हुआ है शैल। तो यहाँ तक तो हमारे समझ में आ गया, सेक्शन नंबर फोर तक तो हमें क्लियर हो गया, section number one, section number two, section number three और सेक्शन नंबर फोर ये हमारे क्लियर हो गए। तो इस पार्ट के लिए हम इसको यहीं पर रोक लेते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा समझ में आया है और आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और जो मेरा YouTube Channel है उस पर ऑल वाला नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियोस के जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो ठीक है, जल्दी मिलेंगे पार्ट नंबर टू के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।